कोरोना काल में फ़िलहाल टीवी इंडस्ट्री की मोस्ट पॉपुलर एक्ट्रेसेस में से एक divyanka tripathi काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बनी हुई हैं। सबसे पहले दिव्यांका के भाई के कोरोना पॉजिटिव होने को लेकर खूब सारा बज़ बना रहा और इस खास रिपोर्ट में हम आपको ऑन स्क्रीन इशिता से जुड़ी उस वायरल खबर के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको झटका दे जाएगी, क्योंकि इस खबर के बारे में आज से पहले आपने शायद ही सुना हो। वेल, आपको बता दें, बहुत ही कम लोग जानते हैं कि divyanka tripathi रामायण में नज़र आ चुकी हैं। जी हाँ, रामायण का रीमेक जो साल 2012 में रिलीज़ किया गया। दिव्यांका के फैंस ये खबर सुनकर चौंकने वाले हैं, उन्हें झटका लगेगा, लेकिन सच यही है। इस रीमेक में गगन मलिक बने थे राम और सीता के किरदार में भी नजर आई थी पॉपुलर एक्ट्रेस। वहीं इसी रीमेक में divyanka tripathi ने चंद्रदेव का किरदार निभाया था, जो एक अप्सरा होती है। दिव्यांका की एक्टिंग को इस धारावाहिक में काफ़ी पसंद किया गया। रामायण रीमेक करीब एक साल तक चला। divyanka tripathi से जुड़ी ये खबर जानकर उनके फैंस पूरी तरह से हैरान हो गए हैं। वेल, आपको बता दें, lockdown के बीच में रामायण, महाभारत, शक्तिमान जैसे पुराने पुराने सीरियल्स हैं जो दोबारा टेलीकास्ट हो रहे हैं ताकि आम जनता अपने घर पर बोर ना हो और इन शानदार धारावाहिकों के प्रसारण को एक बार फिर से देखे। वहीं इन सबके बीच दिव्यांका के रामायण में मौजूद होने की खबर ने उनके फैंस को पूरी तरह से झटका दे दिया है। Next9news से मेघा की रिपोर्ट।